Hello friends, welcome to Quant Study. आज हम करने जा रहे हैं हमारे क्वांट सेक्शन के simple interest and compound interest chapter का पार्ट सेकंड। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। सो, किसी भी देर के बिना हम अपना आज का जो टॉपिक है वो शुरू करते हैं। सो, मैंने लास्ट लेक्चर में भी कहा था कि मैं आज COMPOUND INTEREST का टॉपिक शुरू करने से पहले आपको एक क्वेश्चन बताऊंगा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन होगा वो, और वो यही क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को करने का तरीका मैं आपको बताता हूँ। सो, हमारा क्वेश्चन कह रहा है Ramesh lent a certain amount at certain rate of interest for seven years. ठीक है, time है हमारे पास सेवन ईयर्स का, हमें अभी रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं पता, ना हमें प्रिंसिपल पता है। If rate of interest would be three percent more, suppose कर लीजिए पहले था एक्स, अब हो गया है एक्स प्लस थ्री परसेंट। ठीक है, he would have earned eight hundred and forty more as interest. Eight hundred and forty more यानी कि पहले उसको इंटरेस्ट मिल रहा था कुछ आई, अब उसको इंटरेस्ट मिल रहा है आई प्लस एट हंड्रेड एंड फोर्टी। ठीक है, क्योंकि ज़्यादा की बात चल रही है, ये जो मोर वर्ड है इस पर ध्यान देना। ठीक है, what was the amount he lent. इस अमाउंट का ये मतलब नहीं है प्रिंसिपल प्लस एस आई वाली अमाउंट। मैंने आपको बार बार ये चीज़ कही है कि हमें क्वेश्चन देखना है और उससे इंटरप्रेट करना है कि ये वर्ड्स के मतलब क्या हैं। ठीक है, तो इस अमाउंट का मतलब है वो प्रिंसिपल जो उसने सबसे स्टार्टिंग में दिया था, हमें ये चीज़ निकालनी है। तो हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले प्रिंसिपल को पी मान लेंगे। ठीक है, अब फॉर्मूला अप्लाई करेंगे बेसिक, ये है केस वन, ये है केस टू। तो केस वन के लिए अगर हम SIMPLE INTEREST देखें, हमने आई माना है SIMPLE INTEREST को, पी इंटू रेट क्या है, हमें रेट माना है हमने एक्स इंटू time है सेवन ईयर्स अपॉन हंड्रेड। ठीक है, ये आ गया केस वन के लिए। केस टू के लिए क्या होगा, I plus six forty is equals to P into X in X plus three आएगा इसमें, एक्स प्लस थ्री ये ब्रैकेट में आएगा और इंटू सेवन, ठीक है, ये ये वाला सेवन जो time है वो वाला सेवन डिवाइडेड बाय हंड्रेड। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इनको आपस में माइनस कर लेंगे। कैसे, किस तरीके से माइनस करेंगे, एक इक्वेशन ये आई थी और दूसरी इक्वेशन ये आई थी जब हमने इंक्रीज किया था। अब हम इसे माइनस कर लेंगे, तो इस वाली इक्वेशन से हम इस वाली इक्वेशन को माइनस करेंगे। I plus eight four zero minus I is equals to P into seven three ज़ा सेवन एक्स प्लस सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, ये भी ब्रैकेट में आएगा क्योंकि अभी भी पी के साथ मल्टीप्लिकेशन बची है, और डिनोमिनेटर में इधर आ गया हंड्रेड और ऊपर वाली टर्म तो सीधा सीधा आ जाएगी minus P into seven X upon hundred. ठीक है, अब क्या करेंगे, आई से आई कैंसिल आउट हो गया, इस तरह बचा हमारे पास eight forty is equals to, हमने इधर से P divided by hundred common ले लिया, P divided by hundred common ले लिया, हमारे पास क्या बचा seven x plus twenty one minus ये वाला सेवन एक्स।
सेवन एक्स सेवन एक्स भी कैंसिल आउट हो गया। अब ये सारी खिचड़ी मैं साफ करता हूँ और जो जो मेन हमारे पास टर्म्स बची है सिर्फ वही लिखता हूँ। सो सब कैंसिल आउट करने के बाद हमारे पास इतनी टर्म बची, ट्वेंटी वन से काटेंगे फोर जीरो जा, तो प्रिंसिपल हमारा आ गया four thousand rupees. Simple answer, हमने कुछ नहीं किया, फॉर्मूला हमें पता था S I is equals to P into R into T होता है। हमने कंडीशंस देखी क्या थी, अप्लाई किया और हमारा प्रिंसिपल फाइनल आंसर आ गया। ठीक है, ये आ गया ट्रेडिशनल मेथड जिसमें हमने आ, अपना फॉर्मूला अप्लाई किया। अब मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताऊं। देखिए हमें जो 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 टर्म्स दी हुई हैं वो कौन कौन सी दी गई हैं। सबसे पहली चीज़ हम प्रिंसिपल को मानेंगे हंड्रेड, ऐसे क्वेश्चन में जहां हमें प्रिंसिपल नहीं दिया हुआ। दूसरी चीज़ क्या करेंगे, हमें जो जो टर्म्स दी हुई हैं यहाँ पर आ गया seven years thirty three percent more eight forty more. सबसे पहली चीज़ ही आपने देखनी है कि अगर यहाँ पर थ्री परसेंट मोर दिया है तो एट फोर्टी के साथ भी मोर होना चाहिए। अगर सिर्फ एट फोर्टी दिया होता, मोर नहीं लगा होता, तो आप वही ट्रेडिशनल मेथड अपनाते। पर यहाँ पर थ्री परसेंट मोर दिया है तो एट फोर्टी मोर दिया है, तो इसलिए हम ये क्वेश्चन पे ये ट्रिक अप्लाई कर सकते हैं। ट्रिक क्या है, सेवन को आप इस थ्री से मल्टीप्लाई करोगे, यानी time को आप रेट से मल्टीप्लाई करोगे। है फॉर्मूला वही है, बस मैं आपको थोड़ा शॉर्ट तरीके से बता रहा हूँ। रेट को आपने time से मल्टीप्लाई कर दिया तो सेवन इंटू थ्री आ गया आपके पास ट्वेंटी वन, इसको हम यूनिट्स मान लेंगे। इन ट्वेंटी वन यूनिट्स की वैल्यू क्या होगी, इन ट्वेंटी वन यूनिट्स की वैल्यू होगी ये एट फोर्टी। तो एट फोर्टी आ गया इस तरफ, वन यूनिट की वैल्यू क्या आ गई, वन यूनिट की वैल्यू आ गई फोर्टी। हमने प्रिंसिपल क्या एज्यूम किया था, हमने प्रिंसिपल एज्यूम किया था हंड्रेड, तो फोर्टी को जब आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे आपका फोर थाउजेंड आंसर आ गया। पहले जो मैंने तरीका बताया वो सिर्फ आपके बेसिक कंसेप्ट क्लियर करने के लिए बताया, ताकि इन केस आपको पेपर में ये ट्रिक याद ना भी रहे, आप बेसिक कंसेप्ट के बेसिस पर ही सारा क्वेश्चन सॉल्व कर लो। मैं एक बार फिर बता देता हूँ हमने किया क्या। हमें पता है कि एस आई क्या होता है, P into R into T upon hundred. P हमने हंड्रेड एज्यूम कर लिया, हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल आउट हो गया, आपके पास एस आई आ गया आर इंटू टी। अब S I seven into three करोगे जब आप, आपके पास ट्वेंटी वन परसेंट मोर की बात चल रही है, ट्वेंटी वन यूनिट ले लोगे आप। वहीं आपके पास एट फोर्टी मोर की वैल्यू बात चल रही है, एट फोर्टी से कंपेयर कर दोगे, वन यूनिट की वैल्यू आएगी। फिर आपने प्रिंसिपल को हंड्रेड एज्यूम किया था, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दोगे, आपके पास प्रिंसिपल की वैल्यू आ जाएगी। ये ट्रिक सिर्फ तभी अप्लाई होगी जब यहाँ पर मोर दिया हुआ है इसके साथ और 840 के साथ मोर दिया है। अगर यहाँ पर 3% लेस होता तो यहाँ पर 840 लेस होता, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है अगर आप इंटरेस्ट इंक्रीज कर रहे हो तो आपको जो अमाउंट मिलेगी वो भी इंक्रीज होगी। अगर आप इंटरेस्ट डिक्रीज कर रहे हो तो जो अमाउंट आपको मिलेगी वो भी कम मिलेगी, ठीक है। ये ऐसे सवाल पुट मत करना कि यहाँ पर थ्री परसेंट मोर होगा और यहाँ पर थ्री एट फोर्टी लेस होगा तो क्या होगा, क्योंकि ये थोड़े कॉमन सेंस के क्वेश्चन है कि इंटरेस्ट आपका इंक्रीज होगा तो अमाउंट भी इंक्रीज ही होगा। यहाँ पर मोर हुआ, यहाँ पर लेस किसी भी तरीके से आ ही नहीं सकता, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस पे आप ये ट्रिक अप्लाई करोगे। तो अब हम शुरू करेंगे हमारा basic concept of compound interest, ठीक है। एक साल के लिए तो आप गेस कर सकते हो कि जो SIMPLE INTEREST है वही COMPOUND INTEREST होता है। बेसिकली COMPOUND INTEREST होता क्या है, जैसे हम SIMPLE INTEREST में क्या करते थे, हंड्रेड आ गया हमारा प्रिंसिपल, रेट था हमारा टेन परसेंट, तो एक साल के बाद बताओ भाई तुम्हारी अमाउंट क्या होगी। तो हमें पता है हंड्रेड पे हमें दस परसेंट का जो है वो इंटरेस्ट मिल रहा है, हमारी एक साल के बाद हो जाएगी एक सौ दस। जो ये दस आई वो थी इंटरेस्ट, ठीक है। वही चीज़ अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि दो साल की कितनी होगी, दो साल की आप कह दो कि, कि अगर एक साल की दस आ रही है इस हंड्रेड पे तो दो साल की बीस आ जाएगी और दो साल के बाद हमारी अमाउंट हो जाएगी एक सौ बीस। ये होता था SIMPLE INTEREST के केस में। COMPOUND INTEREST में क्या होता है, जो हमारा प्रिंसिपल होता है ना वो सिर्फ एक साल के लिए ही हमारे लिए यूजफुल होता है कैलकुलेशन के लिए, उसके आगे जो हमारी अमाउंट आ रही है उसी पर इंटरेस्ट मिलता है। यानी कि अगर मैं आपको कहूँ कि दस परसेंट का इंटरेस्ट इस प्रिंसिपल पे लगाओ और COMPOUND INTEREST लगाना है हमें, तो दो साल के बाद बताओ कि दो साल के बाद हमारा COMPOUND INTEREST टोटल कितना होगा। तो पहले साल के लिए तो COMPOUND INTEREST जो होता है वो SIMPLE INTEREST के बराबर ही होता है। क्यों? क्योंकि सबसे पहली प्रिंसिपल तो हमारे पास यही है। इस पे हमने लगाया दस परसेंट का इंटरेस्ट, तो हमारे पास आया दस रुपये इंटरेस्ट का, टोटल हमारी अमाउंट हो गई एक सौ दस। अब ये हमने सब किया एक साल के लिए, क्वेश्चन में पूछे हुए हैं दो साल। अब हमारे पास जो दूसरा साल है उसकी कैलकुलेशन किस पे होगी, उसकी कैलकुलेशन इस प्रिंसिपल पर नहीं होगी। इस प्रिंसिपल पर कैलकुलेशन सिर्फ SIMPLE INTEREST के केस में होती थी, COMPOUND INTEREST के केस में अगले साल की कैलकुलेशन होगी इस पर। तो एक सौ दस पे जब आप दस परसेंट लगाओगे यानी कि ग्यारह, ग्यारह आएगा आपके पास इंटरेस्ट, एक सौ दस में जब आप ग्यारह ऐड करोगे तो एक सौ इक्कीस आ जाएगा आपका दो साल के बाद वो अमाउंट जो हंड्रेड परसेंट के प्रिंसिपल से शुरू हुआ था और आके इस अमाउंट पे रुका। ठीक है, समझ आई। SIMPLE INTEREST में हम जो हमें सबसे पहली टर्म दी होती थी जिसको हम प्रिंसिपल मानते थे, सारे के सारे इंटरेस्ट इसी पे लगाते थे, चाहे एक साल हो, दो साल हो या दस साल हो। COMPOUND INTEREST में हम ये नहीं करते। COMPOUND INTEREST में पहले साल के बाद जो अमाउंट आएगी, जैसे एक सौ दस लगा लो, फिर इस पे टेन परसेंट लगेगा, फिर दूसरे साल के बाद जो अमाउंट आई एक सौ इक्कीस, इस पे दस परसेंट लगेगा एंड सो ऑन।
थ्री ईयर्स से ज़्यादा नहीं आएगा। time मैक्सिमम थ्री ईयर की ड्यूरेशन होगी, उससे ज़्यादा नहीं होगी, पर फिर भी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया अगर थ्री ईयर के आगे भी जाती है तो कैसे करना है। अब आ जाती है बात कि ये क्वेश्चन करने कैसे हैं। उससे पहले मैं आपको एक बेसिक फॉर्मूला बता दूं जो आज तक हम पढ़ते आए हैं। हम इसमें यूज़ नहीं करेंगे, आज के चैप्टर में यूज़ नहीं करेंगे। अगर हमें फॉर्मूला ही यूज़ करके क्वेश्चन सॉल्व करने थे तो ये ट्रिक्स किस चीज़ की हुई, ये क्लासेस किस, क्या मायने रहा इन क्लासेस का, तो बेफिक्र रहिए। हम ये प्रिंसिपल अमाउंट सिर्फ एक बार मैं आपको रिवाइज करा दूं कि हमने स्कूल में क्या पढ़ा था, ये सिर्फ उसी के लिए है। देखिए, amount is equals to principal into one plus rate upon hundred की पावर एन। एन क्या है? time. time क्या होगा? एक ईयर का ड्यूरेशन या दो ईयर का ड्यूरेशन या मैक्सिमम तीन ईयर का ड्यूरेशन, इसके ऊपर नहीं आएगा, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। ये आ गया हमारा अमाउंट। फिर हमें फाइनली सी आई निकालना होगा, तो सी आई क्या होगा? अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। अब इसमें और एस आई में डिफरेंस क्या था? SIMPLE INTEREST के केस में हमें सीधा सीधा SIMPLE INTEREST मिल जाता था P into R into T करके अपॉन हंड्रेड, फिर हम अमाउंट निकालते थे पी प्लस एस आई, ठीक है, ये होता था। COMPOUND INTEREST के केस में हमारे पास फॉर्मूला ही सीधा सीधा अमाउंट का है, यानी कि amount is equals to P one plus R upon hundred raise to power N. ये चीज़ें आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, फॉर्मूलेज नहीं रटने। आगे क्या ट्रिक अप्लाई होगी वो मैं आपको बता दूंगा। बस मैंने एक बार फॉर्मूलेज बता दिए कि कल को आप ये ना कहो कि पूरा चैप्टर पढ़ा दिया पर बेसिक फॉर्मूला तो बताया ही नहीं, यूज़ इनका कहीं नहीं होना। अब मैं आपको बताता हूँ क्वेश्चन सॉल्व कैसे होने हैं। क्वेश्चंस हमारे सारे सॉल्व होंगे फ्रैक्शन मेथड से। फ्रैक्शन मेथड मैं आपको SIMPLE INTEREST में भी बता चुका हूँ, वही चीज़ अप्लाई होगी, पर इसमें कैसे होगी मैं ये चीज़ भी आपको बता देता हूँ। यहाँ पर दिया हुआ है rate twenty percent, time two year, amount two one six zero, हमें प्रिंसिपल और COMPOUND INTEREST कैलकुलेट करना है। तो कैसे करना है, मैंने आपको बताया ये क्वेश्चन होने हैं सीधा सीधा फ्रैक्शन मेथड से। ट्वेंटी परसेंट की वैल्यू होती है वन बाय फाइव। हम क्या करेंगे, एक जगह लिख लेंगे प्रिंसिपल, एक जगह लिख लेंगे अमाउंट। याद रखना अमाउंट लिखना है, एसआई नहीं लिखना, ठीक है। प्रिंसिपल क्या होगा हमारा पहले साल पाँच, अमाउंट क्या होगा पाँच में एक का इंटरेस्ट छः। अगेन दो साल की बात की है, प्रिंसिपल क्या होगा पाँच, अमाउंट क्या होगा छः। अगर यहाँ तीन साल की बात की होती तो हम पाँच छः और लिख लेते, पर फिलहाल दो साल की बात चल रही है, हम क्वेश्चन को यहीं तक रखेंगे। देन हम क्या करेंगे, इनको कर देंगे मल्टीप्लाई। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स। प्रिंसिपल आ गया हमारा ट्वेंटी फाइव, अमाउंट आ गया हमारा थर्टी सिक्स। गैप कितने का है, गैप है इलेवन का, और यही इलेवन है हमारा COMPOUND INTEREST।
समझ आई क्या किया हमने? मैंने आपको हमेशा बताया डिनोमिनेटर होता है हमारा प्रिंसिपल और जो न्यूमिनेटर होगा वो होगा इंटरेस्ट। तो वही चीज़ हमने लगाई, दो साल के लिए कही हुई थी तो हमने दो साल के लिए लगा दी। ये चीज़ सिर्फ और सिर्फ COMPOUND INTEREST के मेथड में होगी, SIMPLE INTEREST के मेथड में नहीं होगी। अब इन्होंने क्वेश्चन में हमें और क्या वैल्यू दी हुई है ये चेक करते हैं। इन्होंने क्वेश्चन में हमें वैल्यू दी है अमाउंट की जो कि है 2160। अमाउंट हमारे पास यहाँ पर है 36 का, तो हम क्या करेंगे इनको कंपेयर कर लेंगे। 36 की वैल्यू आ गई 2160, हम इसे कैंसिल आउट कर देंगे। सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, थर्टी सिक्स, सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, तो सिक्सटी आ गया हमारे पास फाइनली वन यूनिट की वैल्यू। वन यूनिट की वैल्यू 60 है। इन्होंने क्या पूछा है, सबसे पहले पूछा है इन्होंने COMPOUND INTEREST निकाल लेते हैं। चलो COMPOUND INTEREST हमारे पास क्या था, ये रहा हमारे पास COMPOUND INTEREST 11 यूनिट। अगर हमारे पास 1 यूनिट की वैल्यू 60 है तो 11 यूनिट की वैल्यू क्या होगी, 60 इंटू 11, यानी कि 660 आ गया हमारा COMPOUND INTEREST। सेकंड चीज इन्होंने पूछी है प्रिंसिपल बताओ क्या होगा। प्रिंसिपल है हमारा यहाँ पर 25, 1 की वैल्यू है 60, तो 25 की वैल्यू क्या होगी, 25 की वैल्यू होगी, अ, ट्वेंटी फाइव सिक्स क्या होते हैं वन फिफ्टी, पंद्रह सौ, तो हमारा प्रिंसिपल आ गया 1500। ऐसे करने हैं ये क्वेश्चन, ठीक है। मैं एक और क्वेश्चन करा देता हूँ। 12.5% पर एनम है, इस बार हमारा जो time है वो है 3 इयर्स का। हमें COMPOUND INTEREST दिया हुआ है, प्रिंसिपल पूछा हुआ है। 12.5% किसके बराबर होता है, 12.5% होता है वन बाई एट के बराबर। यहाँ लिखा हमने प्रिंसिपल, यहाँ लिखा अमाउंट। 8 1 का होगा, अ, इसमें इंटरेस्ट एट 9 8 9 8 9, क्यों? क्योंकि यहाँ पर 3 साल हैं, ठीक है। अब हम करेंगे इनकी मल्टीप्लिकेशन। 8 का क्यूब होता है 512, 9 का क्यूब होता है 729। निकालेंगे इनका गैप, 729 माइनस पाँच सौ बारह, सात एक दो सौ सतारह। अब ये आ गया हमारे पास, अ, COMPOUND INTEREST, ठीक है। अ, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल आ गया हमारे पास COMPOUND INTEREST। COMPOUND INTEREST की हमें यहाँ पे वैल्यू दी हुई है, तो 217 को हमने कंपेयर किया 1085 से। अ, मुझे लगता है ये सीधा सीधा कट जाना चाहिए। दो सौ सतारह, सेवन फाइव से थर्टी फाइव, टू के टेबल में फाइव से टेन भी आ गया, ठीक है। ये सीधा सीधा कट जाएगा। 1 की वैल्यू आ गई 5। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है प्रिंसिपल। प्रिंसिपल यहाँ पर हमें दिख रहा है पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह इंटू फाइव, और इस 5 को हम लिख सकते हैं टेन बाई टू। ये है स्पीड मैथ्स। टू टू ज़ा फोर, इलेवन, टू फाइव ज़ा टेन, ट्वेल्व, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो 2560 आ गया हमारा प्रिंसिपल। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब आ गया हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन, 16 टू बाई थ्री हमारे पास है रेट, time है 2 years, COMPOUND INTEREST minus SIMPLE INTEREST है हमारे पास 40। ये नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन आ गया। ये क्वेश्चन भी मैं आपको बता दूंगा कैसे करना है, बहुत ईजी है, बस कॉमन सेंस लगानी है, उससे हो जाएगा।
हमारे पास sixteen two by three percent दिया गया है interest. Sixteen two by three percent क्या होता है? Sixteen two by three percent आ गया हमारे पास वन बाई सिक्स। time है हमारे पास टू ईयर्स। क्वेश्चन हम वैसे ही शुरू करेंगे जैसे हम COMPOUND INTEREST में यूज़ करते थे मेथड। प्रिंसिपल अमाउंट सिक्स, ठीक है, seven six seven six six ज़ा थर्टी सिक्स, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन। ये आ गया हमारे पास प्रिंसिपल और अमाउंट। COMPOUND INTEREST क्या होगा? थर्टीन का थर्टी सिक्स, मतलब फोर्टी नाइन में से आप थर्टी सिक्स काटोगे तो थर्टीन ही आएगा। अब इन्होंने बात की है SIMPLE INTEREST की भी, तो SIMPLE INTEREST में हम क्या करते थे, ये sixteen two by three percent है, इसको हम मानते थे प्रिंसिपल। दो साल के लिए है तो हम इसको टू मान लेते थे, क्योंकि एक साल के लिए वन यूनिट का इंटरेस्ट होगा, दूसरे साल के लिए टू यूनिट का इंटरेस्ट होगा। पर यहाँ पर हमारे पास प्रिंसिपल आ रहा है थर्टी सिक्स, तो हम क्या करेंगे, हम पहले प्रिंसिपल और अमाउंट एज्यूम करने के बजाय इस प्रिंसिपल को कॉमन करेंगे। इस प्रिंसिपल को कॉमन कैसे करेंगे, हम ऊपर भी छः से मल्टीप्लाई करेंगे, नीचे भी छः से मल्टीप्लाई करेंगे। सिक्स बाय थर्टी सिक्स आ गया, यहाँ पर है हमारे पास थर्टी सिक्स, यहाँ पर हमारे पास थर्टी सिक्स, यानी कि अब हमारा प्रिंसिपल कॉमन है। प्रिंसिपल अगर हमारा थर्टी सिक्स आ रहा है, ये होता है हमारा इंटरेस्ट। एक साल का SIMPLE INTEREST छः है तो दो साल का SIMPLE INTEREST क्या होगा, छः प्लस छः बारह। अब C I minus S I की एग्जैक्ट वैल्यू है forty, C I minus S I की यूनिट्स में वैल्यू है वन यूनिट, यानी कि वन यूनिट की वैल्यू फोर्टी होगी, तो हमने वन को फोर्टी से कंपेयर कर लिया। इन्होंने पूछा है प्रिंसिपल, प्रिंसिपल क्या था हमारा छत्तीस, इधर भी छत्तीस था, इधर भी छत्तीस था, क्योंकि हमने कॉमन कर लिया था। तो प्रिंसिपल की वैल्यू आ गई थर्टी सिक्स इंटू फोर्टी। इतना समझ आ गया, थर्टी सिक्स इंटू फोर्टी आ गई हमारी प्रिंसिपल की वैल्यू, यानी वन फोर फोर जीरो आ गया हमारे पास प्रिंसिपल। अमाउंट पूछा है इन्होंने, अमाउंट है फोर्टी नाइन यूनिट, तो फोर्टी नाइन इंटू फोर्टी कर लेते हैं, फोर्टी नाइन को फिफ्टी माइनस वन लिख लेते हैं, इंटू फोर्टी कर लेते हैं, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और एक जीरो ये, एक जीरो ये, टू थाउजेंड हो गया, माइनस फोर्टी करेंगे, यहाँ पर आ गया साठ नौ वन नाइन सिक्स जीरो आ गया हमारा अमाउंट। हो गया हमारा पूरा क्वेश्चन सॉल्व। ठीक है, हमने क्या किया, ये वाला जो पूरा पोर्शन था ये तो एज इट इज वैसे ही हमने सॉल्व किया जैसे हमने COMPOUND INTEREST वाले मेथड लगा के किए हैं। इधर हमें पता था कि वन बाई सिक्स में हम सिक्स को प्रिंसिपल मानते थे, वन को इंटरेस्ट मानते थे, पर हमें प्रिंसिपल को कॉमन भी करना था, तो हमने ऊपर भी सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, नीचे भी सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, जिससे हमारा प्रिंसिपल हो गया कॉमन। ऊपर वाली टर्म थी हमारी इंटरेस्ट, दो साल की हो गई बारह, ये थी तेरह, ये थी बारह, वन यूनिट की वैल्यू आई फोर्टी के बराबर, हमने कंपेयर किया और वन यूनिट से सारी वैल्यूज निकाल ली। अब थोड़े से अलग टाइप के क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुके हैं।
ध्यान से पढ़ना, एक ही बार समझाऊंगा, अच्छे से दिमाग खोल के इस क्वेश्चन को देखना, क्योंकि एक स्टेप भी मिस हो गया तो आपका ये पूरा पूरा क्वेश्चन बर्बाद हो जाएगा। ये है अलग टाइप के क्वेश्चन, क्योंकि इसमें क्या चीज़ आ रही है, इसमें आ रही है compound interest for second year, यानी कि फर्स्ट ईयर का जो मैंने आपको बताया, फर्स्ट ईयर में तो SIMPLE INTEREST COMPOUND INTEREST बराबर होते हैं। फर्स्ट ईयर का जो इंटरेस्ट आया उसमें हमने प्रिंसिपल को ऐड किया, फिर इस पे जो इंटरेस्ट आया उस इंटरेस्ट की बात चल रही है जो कि सेकंड साल हमें मिला है। तो ऐसे क्वेश्चंस को कैसे करना है, सबसे पहली चीज़ हम करेंगे, जो हमारा 14.28% है इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट। पहले हम क्या करते थे, प्रिंसिपल लिखते थे, अमाउंट लिखते थे सेवन, एट सेवन एट, क्योंकि दो साल की बात चल रही है, तीन साल की बात होती तो तीसरी बार सेवन भी इंट्रोड्यूस करते। यानी आप एक चीज़ देख सकते हो कि दो साल की बात चल रही है तो सेवन का स्क्वायर हो रहा है, तीन साल की बात चलती तो सेवन का क्यूब होता है। यानी कि हम COMPOUND INTEREST वाले क्वेश्चन किस चीज़ से शुरुआत करेंगे, हम जो हमारा डिनोमिनेटर होता है जिसको हम प्रिंसिपल मानते हैं उसको हम पावर दे देंगे time की, तो हमारा जो असली प्रिंसिपल होगा वो आ जाएगा। इधर कितना है, इधर प्रिंसिपल है हमारा सेवन यूनिट्स का, time कितना है दो साल का, तो असली प्रिंसिपल क्या होगा सेवन का स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर आ गया फोर्टी नाइन। ठीक है, नेक्स्ट चीज क्या हुई फोर्टीन बाई टू एट। अच्छा अब देखिए एक चीज अगर मैं आपको कहूं कि पहले साल के लिए जो इंटरेस्ट होगा वो तो SIMPLE INTEREST ही रहता है, तो पहले साल के लिए अगर हम फोर्टी नाइन का वन बाई सेवन निकाले तो वो सेवन आएगा। ठीक है, ये चीज मैं गलत तो नहीं कह रहा। पहले साल के लिए हमने फोर्टी नाइन का वन बाई सेवन कर दिया क्योंकि वन बाई सेवन का इंटरेस्ट मिल रहा था, तो सेवन आ गया। इसलिए हम ये चीज़ कह सकते हैं कि ये सेवन यूनिट SIMPLE INTEREST है या फिर COMPOUND INTEREST है फर्स्ट ईयर का। इतनी चीज़ समझ आई। सेकंड चीज़ हम क्या करेंगे, पहले तो SIMPLE INTEREST ही लिखेंगे। पहले हमने लिखा यहाँ पर SIMPLE INTEREST 49 पे वन बाई सेवन का SIMPLE INTEREST आ जाएगा होगा हमारे पास सेवन। ठीक है, पर मैंने आपको स्टार्टिंग में भी एक चीज़ कही कि COMPOUND INTEREST में क्या होता है, जो हमें इंटरेस्ट मिला होता है प्लस जो हमारा प्रिंसिपल होता है, दोनों पे इंटरेस्ट रेट लगता है COMPOUND INTEREST के केस में। तो हमने प्रिंसिपल पर तो इंटरेस्ट लगा दिया, वो आया हमारे पास सेवन। जो इंटरेस्ट आया था पिछली अमाउंट पे यानी फोर्टी नाइन पे फर्स्ट ईयर में, उस पे भी तो हम इंटरेस्ट लगाएंगे। वन बाय सेवन इसका करेंगे तो आ जाएगा वन। तो हमारी इक्वेशन बनी कुछ ऐसी। ठीक है, फोर्टी नाइन पर पहले साल इंटरेस्ट लगा सेवन आ गया, फोर्टी नाइन पर दूसरे साल इंटरेस्ट लगा सेवन, और पहले साल के इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट लगा वन आ गया। इतनी चीज़ समझ आ गई। अब मैं इसके डिफ्रेंशिएट करना बताता हूँ क्या क्या होगा। देखिए अगर हम ईयर्स की बात करें तो ये आ गया फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट, ये आ गया सेकंड ईयर का इंटरेस्ट, तो यही होगा हमारा सेकंड ईयर का ओवरऑल COMPOUND INTEREST। पर अभी मैं और भी बता देता हूँ, अब वर्टिकली तो हमने देख लिया, ये आ गया इस ईयर का इंटरेस्ट, ये आ गया इस ईयर का इंटरेस्ट। अब हॉरिजॉन्टली भी देखते हैं। ऐसे देखा जाए इस डायरेक्शन में तो ये जो ऊपर होता है ना, सबसे पहली वाली लाइन, सिर्फ और सिर्फ सबसे पहली वाली लाइन, ये होती है हमारी SIMPLE INTEREST टोटल में। यानी टोटल हमारी SIMPLE INTEREST क्या आ गई, सात पहले साल की, सात दूसरे साल की, चौदह। और इसी साथ में जब हम बाकी नीचे जितना भी पोर्शन होता है वो एडअप कर दें, यानी कि सात प्लस सात प्लस एक, ये आ गया हमारा COMPOUND INTEREST। तो COMPOUND INTEREST आ गया हमारे पास पंद्रह। इतनी चीज़ समझ आई? ये मैंने आपको बता दिया total SIMPLE INTEREST, total COMPOUND INTEREST। पर क्वेश्चन में हमें क्या क्या कहा है, क्वेश्चन में हमें कहा है COMPOUND INTEREST for second year। तो यानी हम हॉरिजॉन्टल वाला नहीं देखेंगे क्योंकि उन्होंने टोटल की बात नहीं की, हम देखेंगे सिर्फ वर्टिकल वाला। तो वर्टिकली सेकेंड ईयर हमारे पास ये रहा, इसका टोटल करेंगे तो हमारे पास एट आ गया total COMPOUND INTEREST of second year. First year का है सेवन, सेकेंड ईयर का है एट। तो इन्होंने सेकेंड ईयर का ही दिया हुआ है, यानी फोर एटी की वैल्यू आ गई एट, हमने कंपेयर कर लिया, वन की वैल्यू आ गई सिक्सटी। इन्होंने पूछा है प्रिंसिपल, प्रिंसिपल था फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन को जब आप सिक्सटी से मल्टीप्लाई करोगे प्रिंसिपल आ जाएगा। इसको वैसे ही कर लेना फिफ्टी माइनस वन इंटू सिक्सटी वाला मेथड लगा के, ठीक है। और फिर उन्होंने पूछा है अमाउंट, अमाउंट क्या होगा हमारा, फोर्टी नाइन आ गया हमारा प्रिंसिपल, सात प्लस आठ यानी कि पंद्रह, पंद्रह है हमारा COMPOUND INTEREST। ऐड करेंगे नौ पाँच चौदह एक चार एक पाँच एक छः, सिक्सटी फोर को जब आप सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दोगे आपका आ जाएगा अमाउंट। ये कैलकुलेशन सारी आपने खुद करनी है, मैंने आपको बस बेसिक तरीका बता दिया कैसे करना है। एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, आपका जो डाउट है ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। Sixteen two by three percent per annum, यानी कि अगेन वन बाय सिक्स की बात चल रही है, टू ईयर्स की बात चल रही है, तो सिक्स का स्क्वायर लेंगे, प्रिंसिपल आ गया हमारे पास थर्टी सिक्स। इतनी चीज समझ आ गई। नेक्स्ट उन्होंने कहा है C I for second year is four ninety. पहले हम काम कर लेते हैं फर्स्ट ईयर पे, वन बाई सिक्स की बात चल रही है, यहां आ गया छः, ये है पहले साल का इंटरेस्ट, नीचे लिख देते हैं फर्स्ट ईयर। फिर छत्तीस पे दूसरे साल वन बाई सिक्स तो लगेगा ही लगेगा, यानी छः यूनिट तो आएगा ही आएगा। पर मैंने आपको बताया COMPOUND INTEREST में इंटरेस्ट पर भी इंटरेस्ट लगता है, तो पहले साल के इंटरेस्ट पर भी इंटरेस्ट लगेगा। वन बाई सिक्स से जब मल्टीप्लिकेशन होगी यहां पर आ जाएगा वन। तो ये आ गया हमारे पास सेकेंड ईयर। सेकेंड ईयर का टोटल इंटरेस्ट कितना बना, ये बना हमारा सेकेंड ईयर का टोटल इंटरेस्ट, सिर्फ और सिर्फ सेकेंड ईयर का। सिक्स प्लस वन सेवन आ गया हमारा सेकेंड ईयर का इंटरेस्ट। सेवन की वैल्यू है फोर नाइन्टी, वन की वैल्यू हो गई सेवेंटी। प्रिंसिपल पूछा है उन्होंने, थर्टी सिक्स को जब आप सेवेंटी से मल्टीप्लाई कर दोगे आपके पास आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट पर।
अब आया वन ईयर सेवेंटी थ्री डेज। पिछले में तो आपको सीधा सीधा दिया हुआ था one year two year three year, ठीक है। इसमें वन ईयर तो दिया है, उसके आगे जो है वो ईयर में नहीं है, वो डेज में है। तो ऐसे क्वेश्चन की कैसे कैलकुलेशन करनी है, शुरुआत हम बिल्कुल वैसे करेंगे जैसे पिछले क्वेश्चन में की थी। ट्वेंटी परसेंट की बात चल रही है, यानी वन बाय फाइव की बात चल रही है, इसका क्या होगा, स्क्वायर ही होगा, क्योंकि वन ईयर के ऊपर चल जाएगी। इनका आपने वही चीज करनी है, इनका आपने स्क्वायर ही करना है। अगर वन ईयर के ऊपर बात चल रही है स्क्वायर, टू ईयर के ऊपर बात चल रही है क्यूब। अगर टू ईयर वन डे भी लिखा हुआ है ना, तब भी आपने क्यूब ही करना है, ठीक है। यहां पर वन ईयर सेवेंटी थ्री डेज लिया है तो हम ट्वेंटी फाइव मान लेंगे प्रिंसिपल। पहले साल की बात करें तो पांच आ जाएगा हमारा SIMPLE INTEREST या COMPOUND INTEREST, कुछ भी कह लो, पहले साल SIMPLE INTEREST COMPOUND INTEREST दोनों सेम होते हैं। अब दूसरे साल की बात करते हैं। अगर हम दूसरे साल का पूरा इंटरेस्ट निकालें तो वो क्या होगा, वन बाय फाइव तो प्रिंसिपल पे लगेगा तो यहाँ पर आएगा फाइव, फिर वन बाय फाइव इस इंटरेस्ट पर भी लगेगा तो यहाँ पर आ जाएगा वन, ठीक है। दूसरे साल का हमारे पास इंटरेस्ट टोटल आ गया छः। फिलहाल इसको ऐसे ही लिखते हैं, पहले साल का आया पाँच, दूसरे साल का आया छः। पर क्या दूसरे साल पूरे एंड तक काम हुआ है? पूरे लास्ट 365 डेज तक दूसरे साल में काम हुआ है? दूसरे साल बिल्कुल भी 365 डेज तक नहीं हुआ। कितने डेज तक काम हुआ? 73 डेज तक। तो 73 डेज को अगर हम ईयर में कन्वर्ट करें, 73 बाय 365 आ जाएगा, क्योंकि एक साल में 365 डेज होते हैं। 73 डेज को जब हम 365 से डिवाइड करेंगे ये ईयर में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि ये वन बाय फाइव ईयर के बराबर आ गया। एक साल में अगर पूरा काम होता तो हमारा COMPOUND INTEREST बनता 6 यूनिट का। एक साल में सिर्फ वन बाय फाइव उस साल के काम हो रहा है तो हमारा इंटरेस्ट भी उस साल के टोटल इंटरेस्ट के वन बाय फाइव ही होगा, यानी six into one by five, six by five ही आ गया सीधा सीधा। ये चीज समझ आई? सिक्स हमारा आना था तब जब पूरे साल काम होता, पर पूरे साल काम नहीं हो रहा है, साल के पांचवें हिस्से में काम हो रहा है, तो हमारे पूरे साल का इंटरेस्ट नहीं लगेगा, उस साल के इंटरेस्ट का पांचवा हिस्सा ही लगेगा। तो सिक्स था पूरे साल का इंटरेस्ट, सिक्स का पांचवा हिस्सा हो जाएगा सिक्स बाय फाइव, ये हम फाइव में ऐड करेंगे, यानी कि फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव छः, थर्टी वन बाय फाइव आ गया हमारा सेकंड साल का, मतलब वन ईयर सेवेंटी थ्री डेज का टोटल COMPOUND INTEREST। ट्वेंटी फाइव पर थर्टी वन बाय फाइव का लगेगा interest after one year seventy three days. I hope आपको ये चीज़ समझ आ गई हो। अब हमें COMPOUND INTEREST क्या दिया हुआ है, टोटल, टोटल COMPOUND INTEREST, इसमें कोई फर्स्ट या सेकंड की बात नहीं चल रही। अगर यहाँ पर सेकंड ईयर दिया होता तो हम सिक्स बाय फाइव लेते, यहाँ पर टोटल दिया है तो हम थर्टी वन बाय फाइव लेंगे। थर्टी वन बाय फाइव को हम कंपेयर करेंगे वन फाइव फाइव जीरो से।
तो वन की वैल्यू आ जाएगी 250। हमने सबसे स्टार्टिंग में क्या माना था प्रिंसिपल को? हमने स्टार्टिंग में प्रिंसिपल को माना था 25। कैसे आया था? 20% होता है वन बाय फाइव और इसका स्क्वायर किया क्योंकि वन ईयर के ऊपर बात जा रही है तो 25। 25 को जब हम 250 से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास टोटल प्रिंसिपल आ जाएगा। 25 का स्क्वायर होता है 625 और ये जीरो लगा देंगे, 6250 आ गया हमारा टोटल प्रिंसिपल। क्वेश्चन थोड़ा मुश्किल था, मैं टोटली एग्री करता हूँ कि क्वेश्चन मुश्किल था, पर कंसेप्ट वही था। अब हमारा क्वेश्चन आ गया कि 20% पर एनम है, अगेन वन बाई फाइव से शुरू करेंगे, 14 मंथ्स है यानी वन ईयर टू मंथ्स होंगे, एक साल के ऊपर की बात चल रही है, प्रिंसिपल आ गया हमारा सीधा सीधा 25, पहले साल का हमारा इंटरेस्ट आ गया 5। इतनी चीज़ समझ आई। अब दूसरे साल कितने दिन काम हो रहा है, दिन की बात नहीं चल रही, महीने की बात चल रही है, टू बाई ट्वेल्व लेंगे। दिन था तो हमने इस ट्वेल्व की जगह थ्री सिक्सटी फाइव लिए, मंथ थे तो हमने यहाँ पर एक साल के मंथ डाल दिए। वन बाई सिक्स की बात चल रही है, ठीक है, इसको रखो अभी साइड पे। पहले देख लेते हैं कि अगर दूसरे साल पूरे एंड तक काम होता तो हमें कितना COMPOUND INTEREST मिलता। पहले इसी पे पाँच यूनिट का मिलता और इस पे एक यूनिट का मिलता, यानी टोटल छः का मिलता। अब देखिए पहले साल का इंटरेस्ट आया पाँच, दूसरे साल का टोटल इंटरेस्ट आया छः, पर हमें छः तो चाहिए नहीं क्योंकि उस साल का वन सिक्स्थ हिस्से में काम हुआ है, तो इसको भी हम वन सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, वन आ गया, यानी टोटल छः यूनिट है हमारा COMPOUND INTEREST। COMPOUND INTEREST की वैल्यू है यहाँ पर 400, 6 की वैल्यू आ गई 400, 1 की वैल्यू आ गई 400 बाय छः, यानी कि 200 बाय तीन। प्रिंसिपल है हमारा 25 यूनिट का, 200 बाय तीन इंटू पच्चीस करेंगे, हमारे पास आ गया पच्चीस टू ज़ा फिफ्टी, पाँच हज़ार बाय तीन, which is equals to five one twenty six, twenty ही रहेगा, six six point six rupees का था हमारे पास प्रिंसिपल। इसी के साथ हमारा SIMPLE INTEREST COMPOUND INTEREST का पार्ट सेकंड भी होता है ख़त्म। कल मैं लाऊँगा आपके लिए ऐसे क्वेश्चन जैसे अभी था ना टू इयर्स के थे, फिर भी कितनी कॉम्प्लिकेटेड हो गई थी कैलकुलेशन। एक दिन में इन कैलकुलेशंस को आपको मास्टर करना होगा क्योंकि कल मैं लेके आऊँगा थर्ड ईयर, और जब थर्ड ईयर आएगा आपकी यही कैलकुलेशंस अभी तक मास्टर नहीं हुई होंगी तो आप टोटली कंफ्यूज हो जाओगे। इसलिए एक दिन है आपके पास, इन कैलकुलेशंस को, इन सारी ट्रिक्स को मास्टर कीजिए। हमारा SIMPLE INTEREST COMPOUND INTEREST का पार्ट सेकंड भी होता है ख़त्म। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कर सकते हैं, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much.